हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Rutba Khan kitchen. Friends please video start करने से पहले प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। और तो चलिए आज आपके साथ हम शेयर करेंगे होल तवा चिकन की रेसिपी। तो इसके लिए हमने लिया है एक फुल चिकन लिया है, जिसका वेट है वन के जी। और इसको हम लगाएंगे, हमने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और अब इसमें हम कट लगाएंगे। हम बिना ओवन और बिना तंदूर के बनाएंगे ये, और खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा जैसे तंदूरी चिकन होता है। तो इसमें हमें इस तरह से कट लगा लेने हैं। ये देखिए, इस तरह से हमें गहरे गहरे कट लगाने हैं ताकि हम जो इसमें मसाला भरेंगे वो इसमें अंदर तक चला जाए। तो दोनों साइडों से हम इसी तरह कट लगाएंगे। ये देखिए, हमने अच्छे से कट लगाए हैं और इसकी जो लेग्स हैं हम उन पर भी लगा लेंगे। बैक साइड पर, लेग्स पर सभी जगह लगाएंगे ताकि मसाला अच्छे से कोट हो जाए इसमें। और जब हम इसको सेकेंगे तो ये अच्छे से सिक जाएगा, एकदम क्रिस्पी हो जाएगा और बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहेगा। ये देखिए, इस तरह से कट लगाने। तो हमने चिकन में अच्छा अच्छे से सभी साइड से कट्स लगा लिए हैं। अब हम इसको करेंगे मैरिनेट। तो हमने यहाँ एक बर्तन ले लिया है और अब इसमें हम डालेंगे मसाले। हमने ले लिया है दही, हाफ हाफ कटोरी लिया है, स्पून से नापे तो फाइव टेबल स्पून, और दो चम्मच लेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच डाला है हमने धनिया powder, one tablespoon, half tablespoon हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून ज़ीरा powder, one tablespoon chaat masala powder और टू टेबल स्पून डालेंगे हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर और कसूरी मेथी डालेंगे हाफ़ टी स्पून हाथों से क्रश कर कर और नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। वन टीस्पून हमने इसमें नमक डाला है। आधा नींबू ले लेंगे, इसका जूस डालेंगे और मिक्स करेंगे। अगर आपको इसमें मिर्ची कम लगे तो आप और ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारी जो चिकन की मैरिनेशन है वो तैयार हो गया। अब हम इसमें चिकन डालेंगे और इसको अच्छे से हम कोट करेंगे। अच्छे से हमें इसमें मसाला भरना है। ये देखिए जो हमने कट्स लगाए थे उसमें अच्छे से भरना है। सभी साइडों से अच्छे से लगाएं। इस तरह से हम इसके मालिश करेंगे। और हमने अच्छे से इसमें मसाला लगा लिया है। अब एक बाउल में रखेंगे इसे और जो ये मसाला एक्स्ट्रा बचा है मैरिनेशन वो भी हम इस पर लगा देंगे। और एक क्लीन रैप से हम रैप कर लेंगे। और इसको हम रखेंगे दो घंटे के लिए फ्रीज़ फ्रिज में। तो अब हम इसका नेक्स्ट मैरिनेशन तैयार कर लेंगे। जो हम ऊपर से जब फ्राई होने के बाद इसको कोट करेंगे मसाला, तो हमने लिया है टू टेबल स्पून लिया है कश्मीरी लाल मिर्च, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर और वन टेबल स्पून लिया है हमने गरम मसाला पाउडर और one tablespoon chaat masala powder. कसूरी मेथी ले लेंगे हाफ टेबल स्पून, आधा नींबू। और अब हम इसमें ऑयल डालेंगे, फोर टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे। तो अब हम चिकन निकाल लेते हैं फ्रिज में से। दो घंटे हो चुके हैं इसे मैरिनेट किए हुए। अब हम इसको खोल कर देख लेते हैं। ये देखिए मैरिनेशन तैयार है अच्छे से। तो हमने रख लिया है यहाँ एक आयरन का बड़ा सा तवा। अगर आपके पास ये ना हो तो आप कढ़ाई में भी कर सकते हैं।
और हमने तवे को अच्छे से गर्म करा है और इसमें डाला है हमने ऑयल। ऑयल हमने थोड़ा सा ही डाला है क्योंकि हम इसको कम ऑयल में फ्राई करेंगे। और अब रख दिया हमने इस पर चिकन जो हमने मैरिनेट कर कर रखा हुआ था। तो एक साइड सेकेंगे हम लगभग छः से सात मिनट और अब हम इसको टर्न कर देंगे और दूसरी साइड भी हम इतने ही मिनट सेकेंगे लगभग छः से सात मिनट। और इसमें जो ऑयल है नीचे हम उसको चम्मच से ऊपर डालते जाएंगे। आप अगर इसको कट करके सेकना चाहें तो कट कर कर सेक लें छोटे छोटे पीसेस में। अब इसको हम इसी तरह सभी साइड से, चारों साइड से सेक लेंगे उलट पुलट कर कर, ताकि ये कहीं से भी कच्चा ना रहे और अच्छे से कुक हो जाए। तो ये देखिए ये थोड़ा सिक चुका है। अब इसको हम कवर कर देंगे। कोई बड़ा बर्तन लेकर हम इसको कवर कर देंगे ताकि ये अंदर से अगर कच्चा होगा तो अच्छे से ये गल जाएगा। लगभग दस मिनट के लिए हम स्लो फ्लेम पर रखेंगे। तो ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं और अब हम चेक कर लेते हैं। और अब हम एक फॉर्क की मदद से तोड़ कर देख लेंगे ये गला है या नहीं। तो ये देखिए अच्छे से कुक हो गया है। आप टाइम अपने हिसाब से ले सकते हैं और चेक कर सकते हैं। अगर नहीं गला तो आप दोबारा से इसे ढकते हैं स्लो फ्लेम पर। और अब हम कर लेंगे high flame, slow to medium flame और इसको सेकेंगे फिर से, ताकि जहाँ से सॉफ्ट हो गया है अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और हमने जो मसाला बनाया था इसके ऊपर से कोटिंग के लिए, तो वो लगाएंगे। इससे इसका टेस्ट डबल हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी सा और यमी सा चटपटा सा बनेगा। तो सभी तरफ हम इसकी ब्रशिंग कर लेंगे। और अब हम इसको फिर से पलट देंगे। लगभग उलट पुलट कर कर हम इसको सेकते रहेंगे ताकि ये कहीं से भी कच्चा ना रहे। और दूसरी साइड से भी हम जो मसाले की कोटिंग है वो कर लेंगे। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी सा बनता है ये। आप ये चिकन ट्राई करेंगे तो बाहर का खाना भूल जाएंगे, समझ लो।
अब हम रख लेंगे यहाँ पर एक ग्रिल और गैस को ऑन कर लेंगे और इस पर रख देंगे एक चारकोल कोयला। कोयले को हम गर्म करेंगे और इस पर हम चिकन को रखेंगे इसमें स्मोकी फ्लेवर देने के लिए, ताकि हमें जो तंदूर में जैसा सिकता है उसमें एक फ्लेवर सा आता है तंदूर का, बहुत ही अच्छा लगता है। तो हम इसको लगभग दो से तीन मिनट सेकेंगे सभी तरह उलट पुलट कर कर, ताकि इसमें थोड़ा सा जो कच्चापन होगा वो भी दूर हो जाएगा और एक स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा। सभी साइड से सेकेंगे। बड़ा चिकन है तो थोड़ा टाइम तो लग ही जाता है, बट ये टेस्टी बहुत बनता है। और बिना ओवन बिना तंदूर के बनाएंगे हम, बिल्कुल तंदूर के जैसा। तो हमने सेक लिया है इसे और फिर से हम इसको तवे पर ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ये देखिए ये बनकर बिल्कुल तैयार है। तो कैसी लगी आपको हमारी ये रेसिपी? रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक और SUBSCRIBE करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह।